जय हिंद। 19 फरवरी सुबह 8 बजे के आसपास ये वीडियो शूट कर रहा हूं और आपको प्राप्त हो जाएगा आज की डेट में कुछ ही मिनटों के बाद में। सूचना का संबंध है दिल्ली विश्वविद्यालय की चल रही पीएचडी की एडमिशन प्रक्रिया को लेकर 22 और 23 के सेशन के लिए आपने भी किया है आवेदन और दे चुके हैं इंटरव्यू, वेट कर रहे हैं अपने सिलेक्टेड होने का। तो ये सूचना को ध्यान से देखिएगा, दो डिपार्टमेंट की सूचनाएं आपके लिए लेकर आया हूँ। सूचनाओं का सोर्स मैं आपको पर्सनली ईमेल के माध्यम से भेज दूंगा, जो भी अगर सूचनाओं का सोर्स जानना चाहता है तो, क्योंकि विश्वविद्यालय की वेबसाइट में थोड़ा सा परिवर्तन कर दिया गया है, क्योंकि 23 और 24 के सत्र के नए फॉर्म की नोटिफिकेशन या सूचनाएं आ चुकी हैं, इसीलिए पूरी पुरानी जानकारियों को वेबसाइट पर कहां छिपा दिया गया है या मिल नहीं रही है, ये समस्याएं खड़ी हो गई हैं सभी के समक्ष। और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल दशकंठी, इसको लाइक, सब्सक्राइब, वीडियो को शेयर जो करना है आप करिएगा और आप वीडियो को जो सूचना आपने देखने के लिए शुरू किया है उसको देख लीजिएगा। पहली सूचना का संबंध है डिपार्टमेंट ऑफ पॉलिटिकल साइंस से। डिपार्टमेंट ऑफ पॉलिटिकल साइंस का पीएचडी का 22 और 23 के सत्र का इंटरव्यू का फाइनल रिजल्ट आ गया है, लेकिन इस रिजल्ट को वेबसाइट पर अपलोड नहीं किया गया है, कारण मुझे नहीं मालूम। और साथ ही साथ दिल्ली विश्वविद्यालय की वेबसाइट और डिपार्टमेंट ऑफ पॉलिटिकल साइंस की वेबसाइट दोनों ही जगह पर इस रिजल्ट को अपलोड नहीं किया गया है। तब आपके सामने सवाल होगा कि जब रिजल्ट आया नहीं तो यूट्यूबर्स को या मुझे जानकारी कैसे है? बड़ा ही सिंपल सा जवाब है, लगभग पचासों ऐसे विद्यार्थी शोधार्थी हैं जो मेरे फेसबुक से, मेरे यूट्यूब से जुड़े हुए हैं, जिन्होंने दिल्ली विश्वविद्यालय में पॉलिटिकल साइंस के लिए आवेदन किया था। उनमें से जिनका भी चयन हुआ है उन्होंने अपनी अपनी जानकारियों को मुझसे पर्सनली और अपने अपने फेसबुक पेज पर भी शेयर किया है। तो उसी जानकारी के आधार पर मुझे मालूम चला है कि पॉलिटिकल साइंस का रिजल्ट आ गया है पीएचडी का 22 और 23 के सत्र का। साथ ही साथ में मान लीजिए लगभग साढ़े चार सौ या पाँच सौ करीब बच्चे बुलाए थे इंटरव्यू के लिए, जिन 40, 45 या 30 बच्चों का सिलेक्शन हुआ है उन सभी बच्चों को department of political science Delhi विश्वविद्यालय ने पर्सनली ईमेल भेजा है और ईमेल में बताया गया है कि आपका चयन हुआ है कि नहीं हुआ है और किस डेट तक आपको फीस को सबमिट करना है। ठीक है, तो जिनका भी चयन हुआ है डिपार्टमेंट ऑफ पॉलिटिकल साइंस में, यदि उनको ईमेल के माध्यम से सूचना मिली है तो समझिएगा कि आपका चयन हुआ है, और अगर आपको सूचना नहीं मिली है ईमेल के माध्यम से तो मान लीजिए, समझ लीजिए आपका चयन इस सत्र में नहीं हो पाया है। हाँ, ये बात जरूर है कि नोटिफिकेशन जो भी होता, रिजल्ट जो भी होता, वेबसाइट पर अपलोड करना चाहिए था। जैसे कि हिंदी विभाग ने लगभग 150 सीटों पर 200 बच्चों को एडमिशन दे दिया, लेकिन सूचनाएं सार्वजनिक करी गई। सही गलत इस पे चिंता या चिंतन हो सकता है, वो अलग चीज़ है। ठीक है, तो पॉलिटिकल साइंस के बच्चों के लिए ये सूचना थी। और हाँ, डिपार्टमेंट ऑफ Pol Sci के बच्चे का ध्यान और रखेंगे कि आपको फीस कब तक सबमिट करनी है, कितनी सबमिट करनी है, इसके लिए जो भी आपका यूज़र ऑनलाइन पोर्टल है उस पर जाकर विजिट कीजिएगा। सारा प्रोसेस ऑनलाइन माध्यम से है, फिजिकल है या नहीं मुझे जानकारी नहीं है, लेकिन अगर आप दिल्ली विश्वविद्यालय के आसपास या दिल्ली में या दिल्ली एनसीआर में रहते हैं तो अगर समय मिलता है तो आज ही के दिन, संडे है वैसे आज तो, लेकिन जाना चाहे तो जा सकते हैं, कोई ना कोई मिल जाएगा, या फिर कल मंडे के दिन वेबसाइट विश्वविद्यालय जरूर जाइएगा अपने डिपार्टमेंट में, और जो भी आपको कंफ्यूजन है एडमिशन को लेकर उससे ज़रूर संपर्क कर लीजिएगा, ठीक है। दूसरी सूचना का संबंध है डिपार्टमेंट ऑफ हिंदी से, जहां दो नोटिफिकेशन आए हैं पुराने, सात फरवरी और सत्रह फरवरी को। सात फरवरी का नोटिफिकेशन कहता है कि दिल्ली विश्वविद्यालय ने जो अपना रिजल्ट जारी किया था तीन फरवरी के आसपास, उसमें दो विद्यार्थियों के नाम ऐसे थे जो दो जगह शो हो रहे थे, यानी कि उन बच्चों का चयन दो बार हो गया था, लिस्ट में ऐसा दिखाया गया था। तो इसी गलती को सुधारते हुए दो नए विद्यार्थियों का चयन किया गया है। और हाँ, जिन विद्यार्थियों का नाम दो जगह था उनका एडमिशन रद्द नहीं किया गया। मान लीजिए मेरा नाम लिस्ट में कहीं दो नंबर पर आ गया, नंबर 18 पर और नंबर 28 पर आ गया, तो एडमिशन तो एक ही बच्चे को लेना है, लेकिन नाम दो जगह आ गया, तो एक सीट बेकार हो गई। तो ऐसी दो कंडीशन प्राप्त की गई विश्वविद्यालय की जांच कमेटी के द्वारा और दो नए विद्यार्थियों का चयन हुआ है दिल्ली विश्वविद्यालय में। एक का नाम है भरत भूषण, जिनका अनरिजर्व कैटेगरी में चयन हुआ है, और दूसरे विद्यार्थी का नाम है वर्षा, जिनका ओबीसी कैटेगरी में चयन हुआ है, ठीक है। तीन मार्च को, तीन फरवरी को जो रिजल्ट आया था वो, और सात फरवरी को जो लिस्ट आई है वो, इन दोनों ही लिस्ट में जिन भी बच्चों का चयन हुआ है उन सभी के लिए एक और नोटिफिकेशन आया है सत्रह फरवरी को, जो बड़ा सीरियस और गंभीर नोटिफिकेशन है, इसको भी डिस्कस कर लेता हूं, ठीक है। देखिए, नोटिफिकेशन मुझे मिला है फेसबुक और ईमेल आईडी से, है ना, ईमेल के माध्यम से, तो इसका कोई लिंक नहीं है मेरे पास। तो अगर इन जानकारियों के आप भी सूचनाओं को चाहते हैं, इसलिए मैंने कहा मुझे ईमेल कर दीजिएगा, मैं आपको ईमेल के माध्यम से भेज दूंगा, ठीक है ना। और सूचनाओं को सार्वजनिक करना, करने का ऑप्शन होता नहीं है, लेकिन मैं लगाने की कोशिश करूंगा। सूचना यह कहती है सत्रह फरवरी की जिन भी विद्यार्थियों का डिपार्टमेंट ऑफ हिंदी में पीएचडी में चयन हुआ है बाईस और तेईस के सेशन में, उन सभी को अपनी फीस को सबमिट करना है उन्नीस फरवरी दो हज़ार बाईस तक। उन्नीस फरवरी दो हज़ार बाईस तक। कल है उन्नीस फरवरी, आज अठारह फरवरी, उन्नीस फरवरी आज ही है, ध्यान रखिएगा। तो आज ही की डेट में आपको अपना फीस को सबमिट कर देना है, इस बात का रखिएगा विशेष रूप से ध्यान। और ऑनलाइन पोर्टल पर आपको फीस सबमिट करना है P H D admission dot D dot U O D A C dot in index dot P H D slash site dot log in, ये आपकी वेबसाइट है। और जो भी आपका यूजर आईडी पासवर्ड था लॉगिन करिएगा, अपनी फीस को सबमिट करिएगा। और फीस सबमिट करने के बाद जो भी आपको रिसीविंग मिलेगी उसका स्क्रीनशॉट लीजिए या फोटो खींचिए, और उन्नीस फरवरी के दिन ही आपको डिपार्टमेंट की ईमेल आईडी पर उसको ईमेल के माध्यम से भेजना भी है। डिपार्टमेंट की ईमेल आईडी है Hindi confidential at the rate Gmail dot com. दोनों ही ये लॉगिन पोर्टल का लिंक का नाम और ईमेल आईडी का नाम मैं टाइप करके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूंगा, आपको तकलीफ नहीं आएगी, आप उसको देख लीजिएगा। और एक और चीज़, जो बच्चे ओबीसी और एक और लिखा था इसमें, हाँ ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में है खासकर, जी हाँ, जो बच्चे ईडब्ल्यूएस और ओबीसी कैटेगरी में है उनका जो सर्टिफिकेट है यदि 31 मार्च 2022 के बाद का बना हुआ है तो मान्य होगा, और यदि आपका सर्टिफिकेट 31 मार्च 2022 से पहले का बना हुआ है तो मान्य नहीं होगा। और यदि कोई डॉक्यूमेंट्स जांच के समय गलत या फर्जी या इलीगल पाया गया तो आपके एडमिशन प्रक्रिया को रद्द कर दिया जाएगा, स्थगित नहीं, रद्द, कैंसिल कर दिया जाएगा, चाहे आपका चयन किसी भी डिपार्टमेंट में हुआ हो। ये दो सूचनाएं मेरे पास आई थी, छोटी से छोटी सी गलतियां हो गई थी, विश्वविद्यालय को सुधारने की कोशिश की गई है। अपनी राय बताइएगा, आपका चयन किस विभाग में हुआ है ये बताइएगा, आपका कोई और सवाल हो वो बताइएगा। दो तीन वीडियो और मिलेंगे आपको आज, उस पर बात करेंगे। और हाँ, यूजीसी नेट का एडमिट कार्ड किसी भी समय आ सकता है, ध्यान रखिएगा। तो वेबसाइट को विजिट करते रहिए और जैसे ही लिंक ओपन हो जाएगा मैं उस पर वीडियो बना के आपको दे दूंगा। तब तक के लिए अपना, अपनों का, परिवार का, प्रकृति का, पुस्तकों का, शिक्षकों का, जब मैं शिक्षक बोलता हूं तो उसमें शिक्षिकाएं भी होती हैं, मेल फीमेल को छोड़ दीजिएगा, शिक्षक पर फोकस करिएगा। शिक्षा जो हमको देता है, चाहे मेल हो फीमेल हो, जड़ हो चेतन हो, आप हो या मैं हो। जय हिंद।